हाई फ्रेंट सहाज हम बनाने जा रहें सूजी का हलवा यह सूजी का हलवा बिना स्किप के एंड तक जरूर देखे क्योंकि ए परफेक्ट मेजरमेंट के साथ मुँ में रखते ही गुलने वाला सूजी का हलवा बनने वाला है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगाओ तो हम उपमा बनाने के लिए सूजी यूज करते वही सूजी को हमें लेना है एक बार इसे अच्छे से छान कर लेजिए अब मैंने यहाँ पर एक मोटी कडाई में इस सूजी को डालते हुए यह देखें यहाँ पर घ्यास के मेडियम आज पर एक से दो मिनिट तक अच्छे से ह अब मैंने ऊपर से दो चमँच जितना घी डालाए और घी डालने के बाद हमें फिल से दोसे तीन मिनाट तक इसे अच्छे से इसे हिला ते वे इसे फ्राय करना है इक देखें इसे मैंने कम से कम 6-7 मिनिट तक इसे ही चलाते है इसे भून कर ले आए इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाने के बाद हमें यहापर ग्यास को लो फ्लेम पे रखते हुए फिल से एक मिनिट तक भूनना है अब मैंने ग्यास को ओफ करते हुए उसे साइड पर रखाए अब हमें यहापर एक दुसरी कडाई लेनी है इसमें मैंने यहापर चार टेबल स्पून जितनी घी डाली थी अब हमें यहापर थोड़े से ड्राइ फूर्ट लेने हैं और इसे कट करके लेने हैं अब मैंने इसमें अच्छे से गालते हुए फ्राय करके लिए आप देख सकते हैं अब हमें यहाँ पर इसमें जो भी बचा हुआ गी है, इसे में हमें पानी डालना है, यह देखें यहाँ पर मैंने एक कप सूजी के लिए तीन कप जितनी पानी डाली है, यानि के मैंने दो कप सूजी के लिए छे कप जितना मैंने पानी डाला है इसमें, दो कप सूजी के लि यहाँ पर फूड कलर यूज करना है फूड कलर के लिए मैंने यहाँ पर वनफोर टेबल स्पून जितना फूड कलर डाला है उसके बाद हमें यहाँ पर चीनी डालनी है यहाँ पर मैंने चीनी को दो कप सूजी के लिए दो कप से थोड़ी सी कम मैंने चीनी यूज किये यह द दालते हुए एक बार अच्चे से मिक्स करना है उसके बाद मैंने यहाँ पर आदा चमच जितना इलाईची डाला है और इसे भी हमें एक बार अच्चे से मिक्स करके लेना है यह देखें मिक्स हो जाने के बाद यह अच्चे से उबाल आने चाहिए पानी में यह अब पानी मे नहीं डालना है नहीं तो ये गुंतलिया रहे जाती है ये देखे मैंने सारा सूजी थोड़ा थोड़ा करते वे इसमें डालना है और आपको इसे कंटीनिवेसली हिलाते रहना है ये देखे यहाँ पर अच्छे से ये मिक्स हो चुका है अब मैं जो उपर से ड्राइफ रूट को फ्राय करके लिया था इस ट्राइफ रूट्स को डालते विए इसे अच्छे से मिक्स किया है अब आमें इसको पाच मिनिट तक लो फ्लेम पे एसे ही रखना है ये देखे कितने अच्छे से ये सूजी का हल्वा बन कर रेडी हो चुका है आपको घी का टेस्ट पसंद है तो फिल से दो चमच या पर ओपर से डाल सकते नहीं तो आप प्लेट में सर्व करने के बाद घी को डाल सकते ये देखे कितने अच्छे से सूजी का हल्वा बन कर रेडी हो चुका है इस अक्षरीत रुतिया पर एक बाल जरूर सूजी का हल्वा जरूर बना कर ट्राय करके देखिए भूति टेस्टी बनता है और परफेक्ट बनता है और कम महिनत में भी बनता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक ज़िए